या तो आप इंडिया को चुनो और इंडिया को अगर नहीं चुनते हो बीमा भारती को तो आप एनडीए को चुन रहे हो। को अगर नहीं चुनते हो बीमा भारती को तो आप एनडीए को चुन रहे हो। साफ बात, साफ बात।
साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National janmat. तमाम जरूरी मुद्दों के साथ विपक्ष के पास एक बड़ा मुद्दा है। इस बार हर हाल में बीजेपी यानी कि मोदी को रोकना है, वरना देश का लोकतंत्र खतरे में आ जाएगा। देश में इसके बाद चुनाव ही नहीं होंगे, संविधान खत्म कर दिया जाएगा। मगर इन मुद्दों से ज्यादा जरूरी है विपक्षी दलों के नेताओं का ईगो, अभिमान, घमंड। और इसी घमंड और व्यक्तिगत स्वार्थ की वजह से हर बार ऐसी छोटी-छोटी गलतियां हो जाती हैं जिसका खामियाजा विपक्षी दल तो छोड़िए, देश की उस जनता को भुगतना पड़ता है जो हर बार बीजेपी को रोकने के लिए वोट डालती है। National janmat ये समझने की कोशिश कर रहा है वास्तव में मूल एजेंडा बीजेपी को परास्त करना ही है। तो ऐसे लोकसभा क्षेत्रों में जहां स्थापित विपक्षी दलों के अलावा कोई और अन्य नेता जो जीतने की कैपेसिटी में भी है, अगर चुनाव लड़ता है तो उसका पुरजोर तरीके से विरोध क्यों किया जाता है? अगर वास्तव में एजेंडा बीजेपी को हराना है तो उस क्षेत्र में जो नेता बीजेपी को हरा रहा है उसका सपोर्ट क्यों नहीं किया जाता? वहां ईगो और निजी और व्यक्तिगत स्वार्थ आड़े क्यों आ जाता है? उत्तर प्रदेश में पहले चरण के चुनाव में जिस एक सीट की सबसे ज्यादा चर्चा थी वो था नगीना लोकसभा चुनाव, क्योंकि वहां चंद्रशेखर आजाद अपनी पार्टी यानी आजाद समाज पार्टी के सिंबल पर चुनाव मैदान में थे। मैं तकरीबन 10 दिन वहां रहा, इसलिए पूरे विश्वास और जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि बीजेपी से लड़ाई में चंद्रशेखर आजाद काफी दिन पहले ही नजर आने लगे थे। इसके बावजूद लोकतांत्रिक प्रक्रिया में भी घोषित होने वाले उत्तराधिकारी आकाश आनंद वहीं से अपनी रैली की शुरुआत करते हैं। बहन जी भी उस सीट पर पहुंचती हैं। अखिलेश यादव इन 8 सीटों में किसी सीट पर 2 बार नहीं जाते, लेकिन नगीना में दो-दो बार पहुंचते हैं। सामान्य जनता को समझ में आ रहा था लड़ाई सीधे चंद्रशेखर से है। क्या इन पार्टियों को समझ में नहीं आ रहा था? मतलब मकसद बीजेपी को रोकने की बजाय अपना ईगो और अहम संतुष्ट करना था। नगीना में लास्ट आते आते इन दोनों पार्टियों के लिए लड़ाई यह बन गई थी कि चंद्रशेखर को रोकना है, भले ही भारतीय जनता पार्टी जीत जाए। ये बात ऐसे ही नहीं कह रहा हूं, इस बात को साबित करने का सबसे अच्छा उदाहरण बिहार की पूर्णिया लोकसभा से सामने आ रहा है, जहां एक बार विधायक और पांच बार के सांसद राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। पप्पू यादव दो बार इससे पहले निर्दलीय लोकसभा में पहुंच चुके हैं और एक बार बिहार में कम जनाधार वाली समाजवादी पार्टी के टिकट पर भी लोकसभा पहुंच चुके हैं। ऐसे में पूर्णिया सीट पर वो मजबूत दावेदार हैं जो बीजेपी को हरा सकते हैं। उनका समर्थन करने की बजाय तेजस्वी यादव जैसे नेता, मैं खुद मानता हूं कि तेजस्वी यादव संघर्षशील, मेहनती, मुद्दों को समझने वाले नेता हैं, मगर इस सीट पर उनका ईगो, उनका अभिमान बीजेपी को हराने पर भी भारी पड़ गया। इसलिए इस सीट पर चुनाव प्रचार करते हुए उन्होंने वो शब्द तक मुंह से कह डाले जो शब्द अखिलेश यादव ने नगीना में इस्तेमाल नहीं किए थे। तेजस्वी यादव ने स्पष्ट तौर पर कह दिया, चुनाव दो ध्रुवी है, या तो एनडीए या इंडिया, इन दोनों में ही किसी को वोट डालना है। इंडिया में वोट नहीं डालना तो एनडीए में डाल दो, बात साफ है।
किसी के धोखे में नहीं आना। ये कोई एक व्यक्ति का चुनाव नहीं है, ये दो धारा, या तो एनडीए या तो इंडिया, या तो एनडीए या तो इंडिया की लड़ाई है। या तो आप इंडिया को चुनो और इंडिया को अगर नहीं चुनते हो बीमा भारती को तो आप एनडीए को चुन रहे हो। साफ बात, साफ बात है।
व्यक्तिगत तौर पर मैं तेजस्वी यादव को एक जन नेता मानता हूं, मगर अपने ही समाज के एक दूसरे नेता से इतना डर, इतना घमंड, इतना अभिमान कि आप साफ-साफ तौर पर कह रहे हैं आरजेडी की प्रत्याशी बीमा भारती को वोट दे दो वरना अपना वोट एनडीए में दे दो, लेकिन पप्पू यादव को वोट कतई मत देना। आखिरकार पप्पू यादव से इतना डर क्यों है? वही डर जो उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव और बहन जी को चंद्रशेखर आज़ाद से है, वही डर शायद पप्पू यादव से है। इन दोनों नेताओं में तमाम असमानता होने के बावजूद एक समानता है कि दोनों निर्भीक हैं, समाज के लिए सड़क पर उतर करके काम करते हैं। पप्पू यादव और उनकी पत्नी रंजिता रंजन जिस समय दोनों लोकसभा में थे, दिल्ली जब ये रहते थे तो एक आवास केवल एम्स के मरीजों के लिए रिजर्व करके रखा गया था। इन दोनों के संसदीय क्षेत्र से आया हुआ व्यक्ति उनके आवास में रह सकता था, खाने की भी व्यवस्था थी। एम्स में एक व्यक्ति की ड्यूटी लगाई गई थी कि इनको दिखवाना है। कोरोना के समय में पप्पू यादव ने पानी तक में उतर करके जनता की भलाई के लिए जो काम किए, अपने पैसे से एम्बुलेंस इस्तेमाल की, उससे पप्पू यादव की लोकप्रियता में इजाफा हुआ।
शायद इसी वजह से तेजस्वी यादव और लालू यादव जी को पप्पू यादव से खतरा महसूस होने लगा कि पप्पू यादव अगर आगे बढ़ते हैं, हो सकता है मेरे बेटे की राजनीति के लिए ही खतरा उत्पन्न हो जाए। ऐसा सोचना बेहद छोटी सोच है। आप इतनी बड़ी पार्टी लेकर के चलते हैं, आप दोनों का इतना बड़ा चेहरा है प्रदेश में, महज एक पप्पू यादव को गले लगाने से आपका कद आगे ही बढ़ता, बल्कि छोटा ना होता। यही गलती उत्तर प्रदेश में भी आप देखिए, चंद्रशेखर आज़ाद को नहीं लिया गया, स्वामी प्रसाद मौर्य को इंडिया गठबंधन में एक सीट भी नहीं दी गई। जब कन्हैया कुमार जैसे अच्छे वक्ताओं को टिकट देने की बात आती है तो बिहार में उनके लिए रास्ते बंद कर दिए जाते हैं। कुल मिलाकर के बार बार कहा जाता है कि संसद में अच्छे लोग पहुंचेंगे तो संसद में जाकर के समाज के जरूरी मुद्दे उठाएंगे, मगर यही लड़ने वाले लोग जब संसद पहुंचना चाहते हैं तो तमाम विपक्षी दलों के लोग अपने ईगो और व्यक्तिगत स्वार्थों में इनके सामने रोड़ा अटकाते हैं। तो फिर क्या बीजेपी को रोकने का ठेका ये छोटे-छोटे और सामान्य नेता ही लिए हुए हैं? बड़े-बड़े मठाधीशों के लिए बीजेपी को रोकने का मतलब महज अपनी पार्टी का अस्तित्व और अपने-अपने उत्तराधिकारियों को बचाए रखना है। हालांकि स्थापित राजनीतिक दलों के लोग बहाना बनाते हैं कि ये तो अपनी सीट भी नहीं जीत पा रहे, मगर ये नहीं देखते हैं कि उनके साथ हर विधानसभा, हर लोकसभा में जो थोड़ा-थोड़ा ही सही वोट बैंक है वो आपकी पार्टी के साथ मिलकर के जीतने का कॉम्बिनेशन बनाता है। जितनी जल्दी ये बात समझ में आ जाए उतना बेहतर है, वरना आपके ईगो और व्यक्तिगत स्वार्थ के चक्कर में आपका तो कुछ बिगड़े या ना बिगड़े, लेकिन जनता जरूर पिस रही है। देखते रहिए National janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।